Overall, 2023 में बहुत एक Abundant Energies रहती हुई दिख रही है और कहीं दिखें, Wealth, Money, पैसे से Related अच्छा रहता हुआ दिख रहा है जिस भी चीज पे आप effort कर रहे हैं, उससे Related भी एक Positive Results आपको मिलते हुए दिख रहे हैं आपके काफी Connections बन रहे हैं, आपका Network बहुत जादा बढ़ रहा है तो ये एक Blessings 2023 आपके लिए लाता हुआ दिख रहा है तो चलिए Libras आपकी Reading शुरू करते हैं इस Reading में आप देखेंगे कि 2023 आपके Sun Sign के लिए आपके Different Life के Areas के लिए कैसा रहेगा क्या Blessings 2023 आपके लिए लेकर आ रहा है, कौन से Significant Months आपके लिए 2023 में रहेंगे क्या आप लोगों के लिए Guidance रहेगी जिसको Follow करके आप अपने लिए 2023 को और बहतर कर सकते हैं ये Reading बहुत बहुत Exciting रहने वाली है क्योंकि इस Reading में मैंने दो Major Changes किये हैं सबसे पहला बहुत सारे लोग मुझे नीचे Comment section पर लिखते हैं कि Ma'am Please आप हमारे सामने Cards निकाला करें Actually मैं तुरंत Meditation के बाद Cards निकालती हूँ उस टाइम पर Frame of Mind नहीं होता है कि मैं Record करूँ लेकिन इस Reading में जब मैं आपके 2023 के Cards निकाल रही हूँ उसको मैंने Record किया है आपके साथ Share किया है तो आप अपने Cards को निकलता हूँ देखेंगे And secondly इसमें मैंने Horoscope Spread किया है Horoscope में 12 Houses होते हैं जो आपके Life की Different Areas को Represent करते हैं तो बहुत डीटेल में आप जानेंगे कि आपकी Life की Different Areas में 2023 में क्या हो रहा है And before I start the reading, wish you all a very very Happy New Year I really wish कि 2023 आपके लिए धेर सारी खुशियां, धेर सारा प्यार, धेर सारी सक्सेस लेकर आए जो भी आपने अपने लिए गोल्स बनाए हैं 2023 के लिए उनको आप जरूर जरूर अचीव करें और एक वीडियो भी मैंने specifically 2023 की General Energies के लिए बनाया है आप चाहें तो उसको भी देख सकते हैं और उसमें टिप्स भी हैं कि कैसे आप अपने लिए 2023 को और बहतर करें And एक और चीज़ आपसे कहना चाहूंगी कि प्लीज प्लीज इस रीडिंग को आप as guidance लें जिस भी लाइफ के एरिया के लिए आपको लगे कि भाई बहुत positive कार्ड नहीं है उसको देखके बिलकुल भी आपने परिशान नहीं होना है In fact कैसे आप उस लाइफ के एरिया को और बहतर कर सकते हैं उसके उपर आपने जादा focus करना है और इस रीडिंग को आपने as guidance लेना है क्योंकि देखे इसी intention के साथ मैंने ये reading आपके लिए बनाई है कि ये reading आपको help करे जो आप खुद के लिए 2023 में चाहते हैं उसको create करने के लिए 2023 को कैसे आप बहतर कर सकते हैं उस intention के साथ मैंने reading बनाई है और प्लीज आप भी इसी intention के साथ इस reading को देखें तो चलिए जी शुरू करते हैं आपकी reading तो चलिए Libras आप लोगों के लिए देखें कि 2023 आप लोगों के लिए क्या लेकर आ रहा है क्या different life के areas में 2023 में हो रहा है जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहां पर हमें horoscope spread कर रही हूँ horoscope में 12 houses होते हैं और 12 houses different life के areas को represent करते हैं तो यहां पर सबसे पहले राइरवाद से मैं आपके लिए 12 cards निकालूंगी हर एक house के लिए और साथ के साथ मैं आपको उन 12 houses का shot में role भी बताऊंगी significance भी बताऊंगी तो आपके लिए अच्छे से cards shuffle कर लेते हैं and then I'll take out the cards Libra's Year 2023 Yearly Reading Libra's Year 2023 Yearly Reading Libra's Year 2023 Yearly Reading कैसा रहेगा Libra's के लिए साल दो हजार तेईस क्या डिफरेंट डिफरेंट लाइफ के एरियास में Libra's के लिए रहेगा साल दो हजार तेईस में एक सेकेंड Libra's थोड़ा सा cards को पीछे करते हैं तांकि आप अच्छे से अपने cards को देख पाएं okay first house self का होता है and first house के लिए आप लोगों के लिए card है yes wheel of fortune major arcana का card है बहुत ही positive card है and second house wealth का होता है assets का होता है positions का होता है इसके लिए the magician का card है यह भी major arcana का card है and a beautiful very very positive card third house siblings का होता है कैसे आप communicate करते हैं उसका होता है कैसे आप you know सोचते हैं उसका होता है short travels का होता है इसके लिए आपके लिए night of cups का card है fourth house को हम सुख स्थान कहते है fourth house vehicles को represent करता है property को represent करता है and आपके residence को भी represent करता है इसके लिए आपके लिए two of swords का card है and 5th house love का होता है, romance का होता है, creativity का होता है, pleasures का भी 5th house होता है, education का भी 5th house होता है इसके लिए आप लोगों के लिए देखें कौन सा कार निकलता है 9th of pentacles, 6th house health का होता है, जो लोग, you know, job करते हैं, जिनका profession job से related है उसके लिए हम 6th house को देखते हैं and 6th house is also a house of service to others इसके लिए आप लोगों के लिए night of wands का का कार है and 7th house marriage का होता है, spouse का होता है, partnerships का होता है, life partner का होता है and इसके लिए आपके लिए the sun का का कार है, again a very very beautiful card in fact the best card in the tarot and 8th house ending beginnings का होता है इसके लिए आपके लिए queen of swords का का कार्ड है and 9th house को हम luck house कहते हैं, धरम स्थान होता है, spirituality को represent करता है and higher education को represent करता है, long travel को भी represent करता है इसके लिए आपके लिए five of pentacles का का कार्ड है 10th house profession का घर होता है, 10th house को हम करम स्थान भी कहते हैं इसके लिए आपके लिए ten of cups का का कार्ड है and 11th house gain house होता है यानि कि हम उसको लाभस्तान कहते हैं, social circle का होता है, friends का होता है इसके लिए आपके लिए three of cups का का कार्ड है and 12th house आपके fears का होता है, जो भी subconscious level पे होते हैं, deep rooted होते हैं, खर्चे का होता है, किस जगा पे आपका खर्चा हो रहा है and foreign country से related, जो भी चीज़े होते हैं, उनको भी हम 12th house से देखते हैं, इसके लिए आपके लिए king of cups का का कार्ड है and अब Libras मैं आपके लिए rider watch से कार्ड निकालूँगी, ऐसे ही 12 कार्ड निकालूँगी और detail में इनी life के areas को जानने के लिए and यहाँ पर दिखे, मैं सिर्फ कार्ड निकालूँगी, क्योंकि houses मैं आपको already बता चुकी हूँ and आपकी reading में मैं आपको बहुत detail में explain करने ही वाली हूँ कि क्या रहेगा तो अभी हम फटा फट से आपके लिए 12 कार्ड निकालते हैं Libras year 2023 yearly reading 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 4, 2022 और यह already घर जसका रिडियर ए त nghेर 24 और और सेयर 2023 यर लीर आप्रण के लंद्या यर जजा हैर 2023 यर लीर भर स tut अन्वेकर देश्रा हैर 2020 3rd house experience 4th house guilt 5th house playfulness 6th house projections 7th house flowering 8th house completion 9th house libraz 9th house aap ke liye rebirth hai and 10th house we are the world 11th house 11th house libraz ke liye 11th house nothingness 12th house mind and ab libraz dikhenge ki aap ke liye kiya 2023 ke liye guidance rehegi jisko follow karke aap 2030 ke liye kiya guidance rehegi libraz 2023 ke liye kiya guidance rehegi libraz 2023 ke liye qia guidance Assim lbroaz 2013 ke liye kia guidance rehegi libraz 2023 ke liye kiya guidance rehegi यहाँ पी अप्रोइस में आपके लिए तीन कर्द्ष न्कालूंगी फुर्स गढ is retreat second card is the gentle and third card is obstacles अब देखते हैं Libra's astrology card से actually जब मैंने cards निकाले थे जब मैंने सोचा था कि मैं new year की reading करूँगी कौन कौन से cards यूज करूँगी तो ये वले cards मैंने ये सोच के निकाले थे कि क्या focus area आपका रहेगा क्या main चीजे रहेंगी बट जैसे जैसे मैं readings कर रहे हूं ये cards जादा guidance आपको 2023 के लिए दे रहे हैं तो जैसे divine की मरजी so maybe this is God's intent that you know these cards give you the guidance तो ये जादा एक और guidance के point of view से cards है astrology cards है अभी मैं निकालूँगी तो आप कुछ से ही देखेंगे so Libra's 2023 yearly reading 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 तो ये card निकला है Libra's इसको देख लेते हैं 6th house Virgo Health so this is more for a guidance यहाँ फिर देखें अगर हम focus area भी देखें तो 6th house जो की health का घर होता है उसके लिए आप लोगों के लिए focus रखने की जरद है यहाँ फिर आप रख रहे हैं okay दो और cards निकालेंगे यहाँ पर yes element fire okay I'll read this masculine और yang energy और इसको मैं आपकी reading में अच्छे से explain करूंगी one more card we'll take out Pisces Rehabilitation right okay अब आपके लिए Libra's blessings क्या 2023 आप लोगों के लिए blessings लेकर आ रहा है Libra's 2023 blessings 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 लिप्राज के लिए क्या 2023 में ब्लेसिंगी या 2023 क्या ब्लेसिंग्स लिप्राज आपके लिए लेकर आ रहा है चलिजी देखते हैं the first card is grapes I'll explain this card in the reading to you abhi ke liye आप read कर सकते है and the second card is emerald ये बहुत सरे लोगों के लिए कार निकला है and the third card is telephone okay now we'll see the significant months and then we start your reading so yes Libra's क्या लिप्राज के लिए 2023 के लिए significant months होंगे क्या लिप्राज के लिए दो काज निकले एक पर इच्छे से शफल कर लेते हैं Libra's फिर लिए फिलाल जुलाई निकला था लिप्राज year 2023 significant months Libra's year 2023 significant month Libra's year 2023 significant months October October is going to be the significant month for you November September and September तो दिखिए September October या September October November ये तीन months आपके लिए significant हैं क्योंकि जुलाई के लिए भी card निकला था तो उसको भी आप देख सकते हैं as a significant month बट जादा September October November are going to be the significant months तो चलिए जी Libra's आपकी reading में मैं आपसे मिलती हूँ और detail मैं आपको बताती हूँ कि cards क्या कह रहे हैं 2023 के लिए तो चलिए Libra's आपकी reading शुरू करते हैं and सबसे पहले first house को देखेंगे and first house के लिए आप लोगों के लिए cards है comparison and wheel of fortune और दिखे wheel of fortune का card taro में changes की बात करता है ending, beginning की बात करता है movement, shift की बात करता है और कुछ ऐसा ही आपके self से related रहता हुआ दिख रहा है यह general reading है थोड़ा थोड़ा सब के लिए differ करेगा, कुछ के लिए हो सकता है Libra's की पीछे किसी चीज में आप अटके हुए थे, बहुत stuck महसूस कर रहे थे जिसकी वज़े से किसी level पे आप परिशान भी हो रहे थे, तो 2023 में उन्ही energy से आप खुद को बाहर निकालते हुए दिख रहे हैं again देखिए broader level के लिए एक shift, एक change, एक movement, एक progress, एक growth आपके self से related 2023 में आती हुए दिख रही है या फिर आप बहुत जादा emotional, sentimental relationships को लेकर हो रहे थे या फिर otherwise भी कोई ऐसी चीज आप कर रहे थे जिसकी वज़े से आप परिशान हो रहे थे तो 2023 में आपको ऐसे लग रहा है कि ये आपने अपने अंदर एक चीज चेंज करनी है इस चीज को खतम करना है और नए सिरे से अपने आपको मैं कहूंगी renew करना है या फिर एक change अपने अंदर इसी चीज को लेकर आना है तो again दिखिए changes आपकी personality आपके self से related आ रहे हैं सब के लिए different होंगे कुछ के लिए कोई आदत हो सकती है जिसकी वजह से पीछे आप परिशान हुए उसको आप end करके आगे बढ़ना चाहा रहे हैं और इसी से ही related काफी एक up and down होता वा रहे रहा है क्योंकि देखिए ये wheel of fortune का card है तो एक तरफ ये card कहता है कि किस्मत आपका साथ देगी आपको luck favor करेगा लेकिन दूसरी ही तरफ ये card कहता है कि कभी चीजें बहुत अच्छी रहेंगी और कभी उनों उतनी अच्छी नहीं रहेंगी या फिर इसी एक effort के लिए कभी-कभी आपको लगेगा कि हाँ आप हाथ easily कर पा रहे हैं कभी-कभी इतना easy नहीं रहेगा बट एक promise में आपसे कर सकते हूं कि आपकी growth आपकी progress sales related जरूर होगी क्योंकि देखिए हम सब लोग उने पईया देखा है, wheel देखा है, जब हम wheel के उपर कोई चीज रखते हैं तो जब ये पईया wheel चलता है, जो ऊपर चीज होती है वो नीचे होती है, जो नीचे होती है वो ऊपर आती है लेकिन अगर ये पहिया चल रहा है तो movement जरूर होती है आप आगे जरूर बढ़ते हैं और यही कहीं देखिए overall के लिए आपके लिए 2023 में रहता हुआ दिख रहा है यानि कि again कभी बहुत एक high energy levels रह सकते हैं कभी इतने high energy levels नहीं रहेंगे या मैं कहूंगे low आप feel कर सकते हैं अभी कि बहुत easy रहेगा कभी इतना easy नहीं रहेगा तो इसी से ही related देखिए एक up and down रहता हुआ दिख रहा है और हो सकता है कुछ के लिए आप कोई vehicle खरीदना चाहा रहे हैं और कुछ के लिए हो सकता है कि आप जादा travel करना चाहा रहे हैं और देखिए इन ही सब चीजों स नहीं है लेबराज लेकिन देखिए over comparison या फिर over mind से चलना या फिर देखिए यहां पे तो खेर cards over mind से चलने की बात कर रहे हैं लेकिन जब आप over emotional भी होते हैं तो भी कहीं परेशानिया होती हैं नचल में देखिए कोई भी चीज चाहें जितनी भी अच्छी हो जब हम उसे परेशान होते हैं तो यहां पे दिखें अगर आप अपने आपको कभी भी 2023 में किसी भी चीज के लिए comparison करते हुए पाएं तो एक चीज को ज़रूर pause करके चेक करें कि यह जो comparison है यह आपको grow करने में help कर रहा है यह आपके self related या फिर जिस भी life के area में आप comparison कर रहे हैं उसम growth लाने में help कर रहा है आपको एक better feeling दे रहा है बहुत अची बात है लेकिन जैसे ही आपको लगे कि इस comparison की वज़े से आप परेशान हो रहे हैं या फिर आप demotivate हो रहे हैं आपने तुरंट इसको चेक करके correct करना है second house के लिए आप लगों के लिए cards है transformation and the magician और दिखिए transformation का card again changes की बात करता है तो दिखिए आपके money पैसे या फिर मैं कहूंगी income के जरिये से related कुछ changes भी 2023 में आते हुए दिख रहे हैं ये भी सब के लिए differ करेगा कुछ के लिए हो सकता है कि कोई एक पुराना income का जरिया है वो आप बंद करके नए कोई income का जरिया शुरू कर रहे है या फिर literally कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि नए कोई एक income का जरिया आपका शुरू हो रहा है और यहाँ पे देखिए transformation का card पुरानी चीज़ों को end करन पढ़ रही हैं या फिर आप करना चाहा रहे हैं और देखिए जो भी ending, beginning हो कहीं magician का card कहता है कि बहुत confidently आप चीज़ों को deal कर रहे हैं और ये देखिए ending, beginning positive रहती हुई दिख रही है क्योंकि फिर से मैं कहूंगे यहाँ पर magician का card है magician का card जहां एक तरफ magical energies की बात करता है, वहीं दूसरी तरफ बहुत सबर्दस्त, will, power, focus, determination भी रखने की बात करता है और कुछ ऐसा ही money finances से related रहता हुआ दिख रहा है और कुछ Libras के लिए भी हो सकता है कि थोड़ा सा आप you know manipulate कर रहे हैं चीजों को money पैसे से related यह आपको करना पड़ रहा है या फिर कुछ Libras के लिए हो सकता है कि जो भी लोग आपके आसपास हैं वो थोड़े से manipulative हो रहे हैं और दिखिए मुझे यह chances जादा दिख रहे हैं Libras की आपके आसपास के लोग थोड़े से manipulative हो रहे हैं क्योंकि आप लोग बहुत loving, caring होते हैं आपके लिए relationships बहुत बहु नहीं करेंगे unless and until बहुत ही ज़रूरी हो तो अगर आप भी ऐसा पाए Libras इस चीज को ज़रूर चक करके correct करें या फिर इस चीज के लिए alert रहें, conscious रहें, cautious रहें और यहाँ पर दिखिए फिर से मैं कहूंगी कि जो भी आप profession में हैं, जो भी काम कर रहे हैं आप बहुत smartly हर चीज को deal कर रहे हैं और कहीं आपको एक money पैसे से related gain भी हो रहा है और कहीं देखिए again मैं कहूंगी कि एक बहुत confidently भी चीजों को deal करने की ज़रूरत पर सकती है, इस area से related अगर आप थोड़ा सा भी simple रहेंगे, थोड़ा सा भी आप बहुत ज़ादा सादगी से चीजों को deal क करेंगे तो फिर आप परेशान भी हो सकते हैं, in fact दिखें यहाँ पे second house के लिए magician का card कहता है कि आपको थोड़ा सा manipulative होना भी है, आप बहुत सादगी, बहुत simplicity के साथ money के matters को 2023 में ना deal करें, थोड़ा सा एक you know clever energies यहाँ फिर smart energies required होंगी and otherwise दिखें second house अच्छा रहता हुआ दिख रहा है, कोई बड़ा एक position भी या कोई बड़ा acid भी आप खरीद सकते हैं, financially चीज़ें ठीक ठाक 2023 में रहती भी दिख रही हैं, फिर से आपको एक चीज़ कहा दूं कि willpower ज़रूर रखें, focus ज़रूर रखें, determination ज़रूर रखें, कोई skill update करनी हों वो भी ज़रूर करें and क्योंकि देखे, magician का na, communication करने का तरीका बहुत बहुत अच्छा है, बहुत strong है, तो देखे, अपना way of communication आप बहुत smart रखें, बहुत एक जिसे बोलते हैं कि clear रखें, इससे भी आपको money या फिर पैसे से related gain या फायदा हो सकता है and trust me, आपको लग रहा होगा कि ये बड़ी, you know, ऐसी सी चीज है, बात करने से क्या होता है, लेकिन बहुत सारी चीज हैं हमारी life में न, हमारे बात करने के तरीके पर determine करती हैं, जो लोग मीठा बोलते हैं, अच्छा बोलते हैं वो बहुत सारे काम अपने असान कर लेते हैं, बहुत सारे काम लोगों से भी निकलवा ले दोजार तेईस में मनी मैटर से रिलेटेड आप जरूर रखें थर्ड हाउस के लिए आप लगों के लिए काज हैं एक्सपिरियेंसिंग और नाइट अफ कप्स और दिखिए नाइट अफ कप्स का काज कहीं emotions की बात करता है sentiments की बात करता है तो अपने siblings को लेकर आप काफी emotional, काफी sentimental होते हुए दिख रहे हैं और कहीं बहुत sensitive भी होते हुए दिख रहे हैं उनकी बातें या फिर मैं कहूंगे छोट-छोटी बातें आपको hurt कर सकती हैं आप बहुत उनके लिए caring भी होते हुए दिख रहे हैं और कहीं ऐसी ही energies आपके sibling की भी आपके लिए रहते हुए दिख रहे हैं यानि की हो सकता है कि वो भी emotional हो रहे हैं sentimental हो रहे हैं या फिर sensitive हो रहे हैं अगर कुछ भी issues, कुछ भी मसले आपके और आपके sibling के बीच में रहे रहे थे तो वो कहीं किसी level पे resolve भी होते हुए दिख रहे हैं और siblings के लिए या तो आप बहुत एक vision create करते हुए दिख रहे हैं उनसे related कोई ख्वाब देखते हुए दिख रहे हैं या फिर आपके siblings कहीं एक imaginary world में रह रहे हैं ख्वाबी दुनिया में रह रहे हैं जहां पे जो भी वो अपने लिए चाहते हैं उसके लिए concrete actions concrete steps या फिर मैं कहूंगी कि एक practical realistic तरीके से चीजों को नहीं deal कर रहे हैं या नहीं ले रहे हैं अपनी ख्वाब अपनी wishes को manifest करने के लिए और दिखे कहीं मैं ये नहीं कहूंगी कि खराब you know siblings के साथ कुछ भी रह रहा है लेकिन बहुत कुछ materialistic world में या फिर मैं कहूंगी कि tangible भी उनके साथ नहीं होता वा दिख रहा है बातें जादा हो रही हैं ख्याली plow जादा बन रहे हैं ख्वाब जादा देख रहे हैं अच्छा हम ये कर लेंगे अच्छा हम वो कर लेंगे अच्छा हम ये नहीं गूमने जाएंगे हम वहाँ वो करेंगे तो इस तरीके की देखे अगेन मैं कहूंगी बातें हो रही हैं लेकिन बहुत जादा कुछ आपस में concrete नहीं होता हुआ दिख रहा है अगेन मैं कहूंगी मैं ये नहीं कहरे हूँ कुछ खराब हो रहा है ना कुछ बहुत गरेट हो रहा है अगर कुछ इशू था तो वो रिजॉल्व हो रहा है और प्यार महबत की बातें या फिर एक expression of love वो जादा रहता हुआ दिख रहा है अगेन मीठी मीठी अच्छी अच्छी बातें आप लोगों के बीच में जादा रहती हुए दिख रही है और ये काट कहीं आपके way of thinking को भी represent करता है तो 2023 में आप खुद के लिए भी बहुत एक खुआब देखते हुए दिख रहे हैं फिर से मैं कहूंगी कि जो भी आप चाहते हैं उससे related vision आप create करते हुए दिख रहे हैं और बहुत clear एक vision है बहुत एक अच्छे से जो भी आप चाहते हैं उसको mind में आप conceive करते हुए दिख रहे हैं जो कि बहुत बहुत अच्छी बात भी है Libras and आपका way of communication बहुत soft, बहुत loving, बहुत caring रहता हुआ दिख रहा है और कहीं आप hurt भी होते हुए दिख रहे हैं कुछ भी feelings, कुछ भी love किसी के लिए अगर आप महसूस करते हैं तो आप express भी करते हुए दिख रहे हैं बस एक चीज का खयाल रखें अगर आप over sensitive हो रहे हैं अपने siblings को लेकर या फिर you know अपने communication में तो उसको ज़रूर आप check करके correct करें और कहीं दिखिए एक experience आप चीजों को करना चाहा रहे हैं अपने thoughts को, अपने vision को, अपने ख्वाबों को आप बहुत अच्छे से experience भी कर रहे हैं बहुत अच्छे से अपने ही mind में जी भी रहे हैं अब आप कितने action लेंगे इन ही ख्वाबों को reality में convert करने के लिए उसके लिए हम 10th house को देखेंगे तो देखें, 3rd house से related भी, ठीक ठाक cards हैं और ठीक ठाक सी चीजें भी रहती हुई दिख रही हैं और देखें, yes, 3rd house से कहीं short travels भी आती हैं तो यहाँ पर देखें, again, short travels related बाते जादा होती हुई दिख रही हैं आप सोचते हुए जादा दिख रहे हैं लेकिन बहुत कोई short travel नहीं 2020 में रह रही है देखें, मैं यह नहीं कहूँगी कि बिल्कुल भी नहीं हो रही है क्योंकि आजकल यह बड़ा normal है एक जगा से दूसरी जगा पर जाना लेकिन जितना आप करना चाहा रहे हैं, उतना नहीं हो रही है या फिर आप सोच जादा रहे हैं कि भई मुझे travel करना है, मैं यहाँ पर भी travel करना चाहता हूँ मैं वहाँ पर भी travel करना चाहता हूँ, चाहती हूँ लेकिन उस हिसाब से उतनी again travel नहीं होती हुई दिख रही है जितना आप normally करते हैं या पिर जितना आप again सोच रहे हैं फोर्थ हाउस के लिए आप लोगों के लिए cards है, two of swords and guild और देखिए यहाँ पे cards कहीं बहुत जादा किसी चीज को लेकर सोचने की बात करते हैं या फिर एक conflicting energies की बात करते हैं और यहाँ से देखिए vehicles आते हैं, property आती है तो इन cards के हिसाब से या तो इन चीजों को खरीदने के लिए आप बहुत-बहुत सोच रहे हैं और देखिए आपके self के लिए भी wheel of fortune का card है wheel भी कहीं vehicle को represent करता है तो जो भी लोग vehicle खरीदना चाहा रहे हैं इतनी conducive energies 2023 में आपके लिए नहीं रहती हुई दिख रही हैं और यहाँ पर देखिए सिरफ और सिरफ मैं आपकी बात कर रहे हूँ आपके घर में आपके family members खरीद सकते हैं इसका मतलब यह नहीं है कि आपके घर में कोई vehicle नहीं आ रहा है या फिर कोई भी vehicle नहीं खरीद रहा है आपके नाम से आप नहीं खरीद पा रहे हैं या फिर नहीं खरीद रहे हैं और हो सकता है इसी से related आप बहुत जादा सोच रहे हैं मुझके लिए हो सकता है कि आप action ही नहीं ले रहे हैं initiative ही नहीं ले रहे हैं और देखिए हमने यहाँ पर देखा भी 3rd house में कि आप सोच जादा रहे हैं और उतना शायद आप ना करें, especially वहिकल और प्रॉपर्टी लेने से related especially अगर आप 2023 में प्रॉपर्टी और वहिकल खरीदना चाहा रहे हैं या फिर आपकी ऐसी planning हो रही है, तो यहाँ पर देखिए, मैं आपको यही कहूँगी कि अगर आप खरीदना चाहते हैं, तो कुछ चीजों को आप avoid करें, आप decision ले, आप choice ले क्योंकि एक major reason आप property या फिर वहिकल नहीं खरीद पा रहे हैं इसकी आप बहुत जादा again सोच रहे हैं, आप decision नहीं ले पा रहे हैं, choice नहीं कर पा रहे हैं आप बहुत सरी चीजों को ignore कर रहे हैं, यहाँ पर देखिए, जब मैं कहती हूँ, बहुत सरी चीजें ignore कर रहे हैं मतलब आप funds के बारे में अगर सोच रहे हैं, उसकी वज़े से नहीं खरीद पा रहे हैं तो कुछ ऐसे funds हैं आपके पास, जिनको आप manage करके खरीद सकते हैं, आप शायद उनको देख नहीं रहे हैं यहाँ पर देखिए, two of swords का card कहता है कि किसी चीज़ को आप avoid कर रहे हैं, ignore कर रहे हैं किसी चीज़ को लेकर आपने आखों में पट्टी बांदी हुई है और कहीं देखिए, आप अपना heart chakra भी block करके बैठे हुए हैं और यह दोनों ही चीज़े जो मैंने आपको बताया, वो property और vehicle से related रहती हुई दिख रही हैं और यहाँ से mother भी आती है, तो mother के साथ दिखिए, यहाँ तो relationship में कुछ issues मसले हो रहे हैं mother की कुछ बातों को आप अन सुना कर रहे हैं, अन देखा कर रहे हैं यहाँ भी देखिए, सब के लिए differ करेगा कुछ के लिए हो सकता है, कि mother आपको कुछ समझा रही है और आपको लग रहा है कि भाई, क्यों मुझे बोल रहे हैं, मुझे नहीं करना है और कुछ के लिए हो सकता है, कि you know, आप उन पे इतना attention नहीं दे रहे हैं और देखिए, जो भी आप कर रहे हैं, deeper level के लिए एक guilt भी आपको हो रहा है आपको इस चीज का एहसास हो रहा है कि आप ठीक नहीं कर रहे हैं और यहाँ पे भी देखिए, भले ही आप वेकल खरीदना चाहा रहे हैं प्रोपर्टी खरीदना चाहा रहे हैं या मदर के साथ अगेन या तो relationship ठीक नहीं रहे रहा है या फिर मदर को आप थोड़ा avoid कर रहे हैं जितना आपको attention देने की ज़रत है, उतना नहीं दे रहे हैं आप फिर उनसे related good decisions, कुछ choices लेने की ज़रत है, वो आप नहीं ले रहे हैं और deeper level के लिए again, बहुत जादा आप mentally सोच रहे हैं और इसी वज़े से दिखे एक सुकून, एक peace of mind नहीं रहे रहा है कुछ के लिए हो सकता है कि आपको अपने घर में इतना अच्छा नहीं लग रहा है घर से related एक unrest सा, या फिर मैं कहूंगी बहुत एक peace, बहुत एक सुकून नहीं आप महसूस कर रहे हैं और दिखे यहाँ पर हम overall 2023 की energies की बात कर रहे हैं आपकी रोज मरा की, you know, चीजों के बारे में नहीं बात कर रहे हैं क्योंकि हो सकता है न, कुछ लोग बोलें, ma'am, उस दिन तो मैं आया था तो बड़ा, मुझे अच्छा लगा था तो यहाँ पर दिखिए, 2-3 दिन या फिर 10-15 दिन की बात नहीं है हम एक broader level के लिए 2023 की बात कर रहे हैं और 2023 के लिए कहीं घर से related again एक वो सुकून नहीं मिल रहा है आप mentally किसी चीज को लेकर बहुत सोच रहे हैं या फिर घर का environment ऐसा है, घर का एक atmosphere ऐसा है जहाँ पे आप बहुत एक peace नहीं महसूस कर पा रहे हैं आप बहुत जादा एक mental conflict में रह रहे हैं और दिखे जब मैं आपको ये कह रही हूँ आपने बिल्कुल भी लिब्राज इस चीज को सुन के परिशान नहीं होना है क्योंकि ये एक तो general reading है सब के लिए थोड़ा थोड़ा differ करेगा दोनों ही minor arcana के cards है minor arcana के cards हमें कहते हैं कि आप conscious effort करके awareness के साथ इस energy को change भी कर सकते हैं तो यहाँ पर देखिए taro की तरफ से आपके लिए यही advice होगी कि कैसे आप अपने घर का environment और beautiful करें कैसे आप कुछ ऐसा अपने घर में आड़ करें जिसकी वज़े से एक सुकून रहे आप you know sage burn कर सकते हैं रोज शाम को अपने घर में लोबान आप जला सकते हैं रोज शाम को अगर बत्ती जलाएं या फिर google home I don't know कितने लोग जानते हैं वो अपने घर में लगा के 24 by 7 जो भी mantra के साथ आप connect करते हैं उस mantra को लगे रहन दीजिए mantra से भी देखे घर की energies घर की vibrations बहुत अच्छी होती हैं तो इस तरीके से जो भी चीजें हैं आप कर सकते हैं flowers लगा सकते हैं, plant लगा सकते हैं जो भी indoor plants होते हैं जिससे के लिए के आपके घर में एक बहुत अच्छा सा environment रहे और ये जो cards energies बता रहे हैं उनको आप change कर पाएं और दूसरी एक दिखिए advice आपको cards की तरफ से मैं दूँगी कि आप overthinking इन ही चीजों से related ना करें यानि कि mother से related ना करें वहकिल अगर खरीदना चाहा रहे हैं उससे related property खरीदना चाहा रहे हैं उससे related और घर से related आपने बिलकुल भी again overthinking नहीं करनी जहाँ पे आपको लगे कि आप negative thought process में जा रहे हैं आप फिर overthinking कर रहे हैं आपने फटाक से अपने आपको उधर से बहार निकालना है तो इस चीज की अगर आप awareness रखते हैं तो यहाँ पे जो fourth house से चीज़ें आती हैं definitely आप उनको better कर पाएंगे and please my request to you is कि आप इस reading को as guidance ही लें क्योंकि बहुत सारे लोग नीचे मुझे लिखते हैं कि ma'am reading negative है trust me reading negative नहीं है यहाँ पे तो जो एक possibility हो सकती है cards आपको बता रहे हैं चीज़ों को positive negative करना काफी हद तक हमारे हाथ में होता है और वैसे भी फिर से मैं कहूंगी यह minor arcana के cards हैं और यह cards कहते हैं कि अगर आप एक awareness रखेंगे तो इन energies को ज़रूर change कर पाएंगे तो यहाँ पे देखिए फिर से cards की तरफ से आप लोगों के लिए guidance है अपने घर के महौल को environment को बहुत ज़ादा आप beautify करें ऐसी चीजें add करें जिससे की एक you know सुकून रहे light music चला दिया करें या फिर जो भी चीजें मैंने आपको बता दी हैं फिर से देखिए mother से अपने relationship को better करें इसके लिए भी conscious effort करें मैं ये नहीं कहा रही हूँ कि सब लिब्राज का अपनी mother के साथ relationship 2023 में अच्छा नहीं रहेगा mother से related कुछ ना कुछ issue है जो कि बहुत great नहीं है फिर से देखिए कुछ के लिए हो सकता है कि relationship again कुछ के लिए एक possibility है कि relationship ठीक नहीं है कुछ के लिए हो सकता है mother की बात को आप इतना नहीं attention दे रहे हैं उनकी advice आप इतनी जादा नहीं ले रहे हैं या फिर उनको ignore कर रहे हैं avoid अगर किसी भी हिसाब से कर रहे हैं कभी-कभी देखिए हम avoid, ignore नहीं करना चाहते हैं लेकिन circumstances ऐसे होते हैं situation ऐसी होती है कि हम इतना attention नहीं दे पाते हैं और मुझे ऐसे लगता है कि हम सब लोग ही हमारी mother को ही for granted लेते हैं क्योंकि mother हमेशा loving होती हैं हमेशा caring होती हैं तो हम बाकी चीजों को तो बहुत prioritize करते हैं लेकिन mother को हम इतना casual इतना for granted लेते हैं पता है कि वो नराज नहीं होंगी वो हमें कुछ कहेंगी नहीं वो तो हमारे पास हैं ही हैं तो देखे कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आप इतना attention नहीं दे रहे हैं जिसकी वज़े से आप थोड़ा सा परिशान भी हो सकते हैं तो एक conscious effort करें कि अपनी मदर के साथ जरूर time spend करें जरूर you know आप उनको भी prioritize करें उनको भी आप importance दें इस चीज का खयाल आप जरूर रखें और देखें आप मैं फिर से कहूंगी सब के लिए थोड़ा थोड़ा differ करेगा जिस भी तरीके से आपको लगे कि भई इस house से related जो भी चीज़े आ रही हैं उनसे related issues हैं तो कैसे आप better कर सकते हैं आपने उन पे 2023 में focus करना है फिफ्थ house के लिए आप लगों के लिए cards है nine of pentacles and playfulness और दिखें फिफ्थ house astrology में कहीं love romance को represent करता है education को represent करता है pleasures को represent करता है और जो लोग conceive करना चाहते हैं उनके लिए भी हम फिफ्थ house को देखते हैं और यहाँ पे दिखें cards कहते हैं जो लोग already relationship में हैं वो कहीं बहुत अपनी feelings अपनी emotions को control करके discipline तरीके से चीज़ों को करना चाहा रहे हैं यानि कि आप हो सकता है कि एक conscious awareness रख रहे हैं कि आप over कुछ भी relationships में ना करें आप self को ना भूले क्योंकि लिबराज आप लोगों के लिए ही होता है कि relationships में आप खुद को ignore करते हैं आप खुद को भूल जाते हैं अपने partner को या फिर you know सामने वाले को आप जाधा priority के देते हैं तो कहीं देखिए यहाँ पर nine of pentacles का काड कहता है कि आप थोड़ा सा again emotions, feelings को लेकि अपने partner पर depend नहीं करना चाह रहे हैं एक independent सी energies love life से related आप लाना चाह रहे हैं और देखिए हो सकता है लिबराज की यही एक change wheel of fortune का का काड भी आपके self से related कह रहा हो overall ही इतना prioritize करते हैं कि self को भूलते हैं और यहाँ पर देखिए especially love life से related यह काड कहता है कि आप एक conscious awareness रख रहे हैं कि आप self को ना भूले, self को आप in a healthy way prioritize करें और बहुत जादा अपने partner के उपर जिनके साथ भी आपका love life है उनके उपर आप beyond the point ना depend करें और जो लोग relationship में नहीं है single है वो कहीं मुझे लग रहा है कि अभी mentally prepared ही नहीं है किसी relationship में जाने के लिए आप single रहते हुए दिख रहे हैं not because कि कोई इंसान आपकी जिन्दगी में नहीं है या फिर you know किसी से आपकी बातचीत नहीं हो रही है but because आप रहना ही single चाहा रहे हैं आप 2023 में किसी relationship के चक्कर में पढ़ना ही नहीं चाहा रहे हैं आपको लग रहा है भया हम single बहतर है नीचे playfulness का काट कहता है कि healthy flirting रह सकती है एक you know casual relationships रह सकते हैं आप वैसे fun मजा मस्ती कर रहे हैं और ये तब की बात है अगर आप single है जो लोग relationship में है उनके लिए मैंने बताया कि आप बहुत sophisticated बहुत controlled way में relationship में रह रहे हैं आप over कुछ भी नहीं कर रहे हैं और आपको ऐसा लग रहा है कि again अगर आप already relationship में है कि जो है उसको enjoy करो आप हो सकता है commitment ना देना चाहा रहे हो या कुछ के लिए भी हो सकता है कि आपके partner commitment नहीं दे रहे हैं overall के लिए again love relationships कहीं casual रहते वे दिख रहे हैं एक flirting वाली energies रहते वे दिख रहे हैं going with the flow वाली energies में रहते वे दिख रहे हैं एक excitement है एक enthusiasm है एक युनो बहुत अच्छी energies है जहाँ पर fun, मजा, मस्ती आप लोग ज़ादा करना चाहा रहे हैं या फिर आपके partner की ऐसी energies हो सकती है और दिखिए इसकी वज़े से आप बिल्कुई भी परेशान नहीं हो रहे हैं Libras in fact आपको बहुत अच्छा लग रहा है कि आप अपनी feelings को control कर पा रहे हैं आप कहीं अपने partner और खुद में balance रख पा रहे हैं आप उनको over नहीं कुछ भी कर रहे हैं and देखिए pleasures के इस आप से देखिए तो materialistic चीजें money पैसा आप जादा enjoy करते हुए दिख रहे हैं इन चीजों से related जो भी fun मजा मस्ती होती है जादा करते हुए दिख रहे हैं कोई बड़ी purchase भी आप कर सकते हैं और देखिए कहीं कोई hobby आप बहुत time से अगर pursue करना चाहा रहे हैं वो लिब्राज कहीं 2023 में आप करते हुए दिख रहे हैं ये सब के लिए differ करेगा कुछ के लिए दिखिए dancing हो सकता है कुछ के लिए music हो सकता है कुछ के लिए gardening हो सकता है और जादा दिखिए earth से related चीजों की एक hobby जादा pursue करना चाहा रहे हैं लेकिन ये general reading है तो सब के लिए differ करेगा nutshell में again मैं कहूंगी कि कोई hobby लिब्राज 2023 में जो कि आप बहुत टाइम से सोच रहे थे नहीं कर पा रहे थे या कर रहे हैं तो उस पे आप जादा focus करते हुए दिख रहे हैं पढ़ाई लिखाई से related भी यानि कि education से related भी ये साल काफी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है और कहीं आप balance कर पा रहे हैं आप fun भी कर रहे हैं, मजा भी कर रहे हैं, मस्ती भी कर रहे हैं लेकिन बहुत एक practical, realistic तरीके से आप अपनी पढ़ाई पे focus कर रहे हैं जो college में आप admission चाहा रहे हैं उसमें आपको admission मिल सकता है और वो एक expensive college रह सकता है पढ़ाई पे मैं कहा सकती हूँ कि आप खर्चा करते हुए दिख रहे हैं ये खर्चा सब के लिए refer करेगा कुछ के लिए हो सकता है कि आपका college बहुत expensive है आपका school बहुत expensive है आप घर के कपड़े भी पैन के जा सकते हैं तो आप थोड़ा expensive कपड़े या expensive नहीं भी है तो एक अपना lifestyle maintain कर रहे हैं अच्छे से dress up होके जा रहे हैं एक रहीसियत आप जो भी कर रहे हैं या मैं कहूंगी richness आप जो भी कर रहे हैं उससे जलकती हुई दिख रही है और साथ ही साथ आप enjoy भी करते हुई दिख रहे हैं जो लोग conceive करना चाहा रहे हैं उस point of view से अगर हम देखें तो देखें कहीं इसके लिए भी मैं कहूंगी कि आप बहुत जादा ready नहीं दिख रहे हैं अभी conceive करने के लिए या फिर उससे related आप थोड़ा सा जो भी required है एक control, एक discipline तरीके से आप चल रहे हैं थोड़ा आप practical, realistic तरीके से चीजों को deal कर रहे हैं 6th house के लिए आप लगों के लिए cards है night of wands and projections और दिखें 6th house astrology में job को represent करता है health को represent करता है service to others भी 6th house से आता है और यहाँ पर दिखें ये cards कहीं change की बात करते हैं तो इन ही से related कुछ changes रहते हुए दिख रहे हैं एक enthusiasm, excitement भी रहता हुआ दिख रहा है तो सबसे पहले job की बात करते हैं अगर आप बहुत time से change of job चाहा रहे हैं change of office चाहा रहे हैं change of location चाहा रहे हैं या फिर किसी भी तरीके के changes चाहा रहे हैं कुछ के लिए हो सकता है आप team बदलना चाहा रहे हैं change of project चाहा रहे हैं change of manager चाहा रहे हैं देखें जो भी चीजे मेरे mind में आ रही हैं मैं कह रही हूँ यहाँ पर यह card change की बात करता है और यह card जादा change of location, change of office या फिर change of job की बात करता है तो इस तरीके के changes 2023 में रहते हुए दिख रहे हैं और दिखिए इसका मतलब यह नहीं है कि यही changes रहेंगे broader level पर यह change की बात करता है तो change of team या फिर simply you know आपका काम करने का तरीका भी हो सकता है आप बदलना चाहा रहे हैं अपना belief system work को लेकर भी आप बदलना चाहा रहे हैं तो again मैं कहूंगी किसी भी तरीके के changes आ रहे हैं और यह changes surface level के लिए एक enthusiasm ला रहे हैं excitement ला रहे हैं लेकिन देखिए यहां पर यह card कहता है कि आप थोड़े से impulsive हो रहे हैं आप थोड़ी सी जल्दबाजी कर रहे हैं और deeper level के लिए projections का card कहता है कि आप reality को अच्छे से नहीं देख पा रहे हैं reality को अच्छे से नहीं समझ पा रहे हैं या फिर कुछ सच से आप वाकिफ नहीं है और दिखें यहां पर मैं आपको यहीं कहूंगी Libras कि जो भी आप करें आप reality से अपने आपको ज़रूर वाकिफ करें या फिर यूनो जो भी सच है उसको अच्छे से जाने उसको अच्छे से समझे action initiative लेने से पहले कितनी बारी होता है हम अपनी ही feelings अपनी ही desires को लेकर share नहीं होते हैं उनको ही हम accept नहीं करते हैं हमें उनके बारे में नहीं पता होता कि real हमारी desire क्या है कितनी बारी मैंने अपनी readings में देखा है लोग बोलते हैं हमें यही चाहिए यही चाहिए और जब वो मिल जाते हैं तो थोड़े टाइम बाद आके बोलते हैं कि माम हमने क्यों उस टाइम पर इतना ज़ादा इस चीज को चाहा हम आच्छली यह नहीं चाहते थे तो दिखें यहां पर मैं आपको सिर्फ एक्जामपल दे रह हैं आप उसको अगर कर भी रहे हैं मतलब आप वो चेंज के लिए आक्छान इनिशेटिव भी ले रहे हैं तो अच्छे से उसी से रेलेटिट सच को आप जरूर जाने यहां पर दिखें मैंने आपको सिर्फ एक एक्जामपल दिया कि कभी-कभी हमें खुद ही अपनी विश रह रहा है और थोड़ा सा एक restlessness anxious energies भी रह सकती हैं और दिखें जब भी हम impulsive होते हैं किसी चीज को लेकर बहुत एक जल्दबाजी करते हैं तो हम काम तो कर देते हैं लेकिन अंदर से एक बहुत great वाली feeling नहीं होती है यहां फिर एक दर सा हलका सा रहता है कि हमने पतने ठीक किया नहीं किया तो यहां पर एक और चीज में आपको कहूंगी कि आप इन ही सब चीजों से related impulsive ना हो immediate action लेने की जरुत हो जरूर लें लेकिन अगेन जल्दबाजी ना करें travel आपकी work से related रह सकती है especially जो लोग ऐसी job में हैं जहां पर travel होती है तो कहीं 2023 में जितनी normal होती है उससे थोड़ी सी जादा रह सकती है जिन लोगों की बिल्कुल ऐसी job है जहां पर travel होती ही नहीं है तो आपके लिए भी थोड़ी वो travel 2023 में रहेगी तो यहां पर देखे जब हम travel की बात करते हैं किसी भी तरीके के changes की बात करते हैं जितने सारे Libras देख रहे हैं सब के लिए similar changes नहीं होंगे जिस level पे आप हैं या फिर जितना आपके you know professional front में job में हो रहा है उससे थोड़ा जादा रहता हुआ दिख रहा है अगें अगर बहुत जादा आप travel करते हैं job से related तो 2023 में और जादा बढ़ती हुई दिख रही है अगर आप बिलकुल भी travel नहीं करते हैं तो एक effort कर रहे हैं या फिर focus कर रहे हैं और physical exercise जादा आप करते हुए दिख रहे हैं क्योंकि काफी एक high energy levels, action, initiatives रहते हुए दिख रहे हैं और फिर से मैं कहूंगी कि health से related भी जो भी आप कर रहे हैं धोड़ा सा आप ज़रूर pause करके checking कर लें कि वो आप ठीक कर रहे हैं कभी कभ करता है ना कि हाँ इस तरीके से exercise करेंगे तो हमें बहुत benefit होगा और अगर हम उसके बारे में पूरी तरीके से नहीं जानते हैं तो long run में फिर हमें problem हो सकती है ऐसे ही diet भी आजकल बहुत सारी आ गई हैं तो जो भी करें अच्छे से research करके करें अच्छे से उसी से related सच को जा करें सच से अपने आपको वाकिफ करके करें आपके mind में एक you know image है कि हाँ इससे ये फाइदा होगा उसी के basis पर simply ना करें अगें मैं कहूंगे अच्छे से research करें अच्छे से facts को जाने अच्छे से reality को जाने भले ही वह आपकी job हो भले ही वह आपकी physical exercise हो या फिर आपकी health हो यहाँ पर देखिए medicine से related भी या जो भी चीजे health से directly and directly related हैं उन से related भी आप सच या फिर facts को ज़रूर जाने उन चीजों को करने से पहले उस direction में action initiatives लेने से पहले 7th house के लिए आप लोगों के लिए cards हैं the sun and flowering और देखिए दोनों ही बहुत ही beautiful cards है in fact sun taro में best card माना जाता है sun happiness की बात करता है joy satisfaction की बात करता है clarity की बात करता है और 7th house से marriage देखी जाती है 7th house से हम relationships overall देखते हैं partnerships को देखते हैं कहीं you know आपके partner को भी 7th house represent करता है और इन ही सब चीजों से related एक happiness एक joy एक satisfaction रहती हुई दिख रही है तो सबसे पहली चीज जो लोग शादी चाहा रहे हैं उनकी 2023 में शादी होती हुई दिख रही है या फिर बहुत एक conducive energies रहती हुई दिख रही है बहुत एक supportive energies रहती हुई दिख रही है दो 2023 की तरफ से चाहूंगी Libras कि देखिए tarot में जब अच्छे cards आते हैं या फिर astrology में जब अच्छी दशा होती है that only means कि आपको you know अच्छी opportunities मिलेंगी अच्छे chances मिलेंगे चीजें बहुत smooth होंगी लेकिन अगर आप उस opportunity को नहीं लेते हैं आप उस chance को नहीं लेते हैं आप उस चीज को miss क करते हैं और बाद में आप परेशान हो सकते हैं तो यहां पर देखिए अगर आपकी marriage की age है और घर वाले भी आपको बोल रहे हैं और deeper level के लिए आपका भी मन कर रहा है तो कोई अगर अच्छी opportunity मिलती है in fact मैं कहूंगी अच्छी opportunities आपको मिलेंगी आप उसको ज़रूर avail कर करते हैं तब कहीं हम success को miss करते हैं और फिर हम परिशान होते हैं तो यहां पर again marriage related 2023 बहुत अच्छा रहता हुआ दिख रहा है और अगर आप शादी शुदा है तो आपकी married life अच्छी रहती हुई दिख रही है and अगर आप relationship में हैं तो भी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है कुछ rules कुछ norms को follow करते हुए चल रहे हैं आप बिलकुल भी कोई चीज over नहीं करना चाह रहे हैं self के उपर थोड़ा आप focus करना चाह रहे हैं और हो सकता है कि इसी वज़े से आपके relationships भी better हो रहे हैं क्योंकि Libras यह बहुत बहुत important होता है और आप लोग नहीं ऐसा कर पाते ह हैं या फिर जो भी लोग नहीं कर पाते हैं वो कहीं relationships में परेशान होते हैं तो दिखें जो भी reason हो यहाँ पे again sun का काट कहता है पीछे relationships related कोई भी confusion थी कोई भी problems थी कुछ भी चीजें bother कर रही थी या फिर जिन लोगों का relationship divorce के verge पे है या एक दूसरे के साथ बहुत distance आ गया है या बहुत जादा पीछे एक arguments हो रहे थे आपको ऐसे लग रहा था कि अब यह relationship में पता नहीं क्या होगा आप रहें ना रहें आपके partner के ऐसी energies तो जो भी चीजें खराब हो रही थी 2023 में better होते हुए दिख रही हैं यानि कि अगर आप दोनों के बीच में किसी भी तरीके का distance था या problems चल रही थी लड़ाई चल रही थी तो वो solve होती हुए दिख रही है reconciliation होता हुए दिख रहा है कहीं चीजें better होती हुए दिख रही है और यहाँ पर दिखे जब मैं कह रही हूँ better पीछे you know again आपका relationship किस level पे है उसी level से एक happiness joy आती हुए दिख रही है सब Libras का love life या फिर married life या relationships एक जैसे नहीं रह सकते हैं जिनके में issues चल रहे थे मसले चल रहे थे वो ठीक हो रहे हैं और चीजें better हो रही है जिनका already बहुत अच्छा था उनका और अच्छा हो रहा है तो again जिस level पे आप हैं और जो भी आपके relationship की energies हैं उससे चीजें better होती हुए होते हैं तो partnership भी आपका better रहता हुआ दिख रहा है confusions खतम होती हुए दिख रही है clarity आती हुए दिख रही है और यहां पर flowering का card again you know इनी चीजों को blossom होने की बात करता है इनी चीजों के खिलने की बात करता है इनी चीजों से related a stability a security भी आने की बात करता है एक commitment होने की बात क रहा है एक confidence आपको आरा है या फिर आपके partner बहुत confidently चीजों को deal कर रहे है इस relationship में रहे हैं आपके partner को आपके ओपर confidence आ रहा है या फिर आपका state of mind काफी positive रहरा है काफी positivity के साथ आप्टीएव को deal कर रहे हैं and trust me केतिनी बारी हमारी लाइफ में issues, मसले होते नहीं हैं लेकिन हमारा जो एक negative frame of mind होता है वो normal चीजों को भी problematic कर देता है तो यहाँ पे दिखें जब मैं कहा रही हूँ कि positive frame of mind आ रहा है तो हो सकता है इसी की वज़े से बहुत सारी चीजें resolve हो रही हैं बहुत सारी चीजें या problem solve हो रह होता है कि आपके partner का state of mind बहुत positive रह रहा है वो बहुत एक you know high energies में दिख रहे हैं confident दिख रहे हैं खुद को लेकर आपको लेकर बहुत एक उनकी positive vibe रहती हुई दिख रही है तो बहुत अच्छा रहता हुआ दिख रहा है you know सात्वा घर से related जो भी चीजें आती है दो सारी 8th house के लिए आप लोगों के लिए cards हैं completion and queen of souls तो दिखिए completion का card बहुत ही clearly किसी चीज के complete होने की बाच करता है यहाँ पर again सबके लिए differ करेगा broader level के लिए यह card एक phase के complete होके नए phase के शुरू होने की बात करता है तो यहाँ पर दिखिए कुछ के लिए कोई relationship हो सकता है कुछ करना चाहा रहे थे वो चीज complete नहीं हो रही थी again देखिए relationship हो सकता है जिसमें closure चाहा रहे थे या फिर आपको लग रहा था कि बहुत stuck सी energies हैं बहुत अटके हुए हैं ना चीजे आर हो रही है ना पार हो रही है तो कहीं you know again मैं कहूंगी कि जो चीजों में stuck थे वो कहीं complete हो होता हुआ दिख रहा है नया phase शुरू होता हुआ दिख रहा है और देखिए आपके लिए self के लिए भी हमने wheel of fortune के card में देखा था कुछ changes आ रहे हैं आप stuck energies से अपने आपको बाहर निकाल रहे हैं और यहां पे देखिए stuck energies again कुछ भी हो सकते हैं कुछ के लिए हो सकता है कि इसी relationship में बहुत stuck आप थे जहां पे ना तो चीजे end हो रही थी ना शुरू हो रही थी तो देखिए उस relationship में ही कुछ चीजे end हो रही है नई चीजे शुरू हो रही है और जो भी चीजे शुरू हो रही है अगर specifically relationship से related है तो happiness joy लेकर आ रही है क्योंकि सात्वा अगर आपका बहुत अच्छा है कुछ के लिए हो सकता है अपने professional friend में आप कोई चीज complete करना चाहा रहे थे कोई एक phase आपको लग रहा था भाई ये end हो जाए इसमें तो बहुत time से अटक ही गए है ना again end हो रहा है ना नई चीज शुरू हो रही है तो इस तरीके से देखिए एक ending beginning इन ही चीजों से या फिर जिसमें आप stuck थे कुछ के लिए personal friend से related कोई चीज हो सकती है कुछ के लिए self से related कोई आदत हो सकती है कुछ के लिए कोई काम ही हो सकता है जिसको आप बहुत time से करते जा रहे थे दिखिए जैसे court cases होते हैं ये बहुत कम लोगों के लिए होंगे बट complete होती होई दिख रही है एक नया phase शुरू होता हुआ दिख रहा है पुराना phase end होता हुआ दिख रहा है क्योंकि देखिए completion के उपर queen of swords का card है तो कुछ लोगों के लिए literally हो सकता है कि कोई female जो की बहुत logical है mind से चलती है बहुत जादा मैं कहूंगी कि emotionally attached चीजों से या बहुत clear रहती है अपने communication में अपनी बातचीत में blunt straightforward बात करती है उनके साथ किसी लेवल पे किसी तरीके से relationship end हो रहा है या किसी तरीके की ending और नई beginning रह रही है कुछ के लिए ending बिगनिंग फिजिकल लेवल पे हो सकती है जहां पे इनो physically आप लोगों के बीच में distance आ रहा है कुछ के लिए हो सकता है साथ में रह रहे हैं लेकिन mental emotional level पे distance आ रहा है और देखे अगेन ये female भी कोई भी हो सकती है कुछ के लिए friend हो सकती है कुछ के लिए आपकी sister हो सकती है और कुछ के लिए कोई भी female हो सकती है कोई भी female हो सकती है ये general reading है बहुत सारे लोग देख रहे और कुछ लिबरास के लिए हो सकता है कि अपना emotional, sentimental, caring, nature को किसी level पे आप end करके एक logical approach आप in general ही relationships को लेकर लाना चाहा रहे हैं तो ये भी एक ending beginning रहती हुई दिख रही है 9th house के लिए आप लोगों के लिए cards है rebirth and 5 of pentacles और दिखे ये दोनों ही cards कहीं again एक issues मसले रहने की बात करते हैं in fact मैं कहूंगी दोनों cards नहीं 5 of pentacles का card issues मसले रहने की बात करता है और कहीं rebirth का card बहुत ही clearly इसी से related ending beginning रहने की बात करता है तो यहाँ पर देखिए long travel या तो आप नहीं कर पा रहे हैं या फिर आप नहीं कर रहे हैं या उससे related issues हैं या फिर अगर आप कर रहे हैं तो आपका experience बहुत बढ़िया बहुत अच्छा नहीं रह रहा है क्योंकि 9th घर से long travel आती है, higher studies आती हैं और कहीं spiritual growth आती है इसको हम धरम इस्थान बोलते हैं तो देखिए इन ही सब चीजों से related again ending beginning हो रही है कुछ issues कुछ मसले भी रहते वे दिख रहे हैं एक smooth going नहीं रह रही है यहाँ पर देखिए यह भी हो सकता है कि money पैसे से related इन ही सब चीजों में issues रह रहे हैं यानि कि आप higher education करना चाह रहे हैं या फिर जो भी लोग further बढ़ाई करना चाह रहे हैं तो आप सिरफ इसले नहीं कर पा रहे हैं क्यूंकि आपको लग रहा है कि बहुत expensive है या फिर अभी आप उस direction में इतना पैसा नहीं खर्श करना चाह रहे हैं या फिर उतने पैसे आप के लिए नहीं हो पा रहे हैं उस particular college में पढ़ने के लिए या फिर उस एक institute की fees देने के लिए जहांसे आप further education करना चाहते हैं higher education करना चाहते हैं इसी तरीके से जो लोग long travel करना चाहते हैं उनके लिए भी money, पैसा, finances एक reason हो सकता है या फिर या आपको लग रहा है कि बहुत uncomfortable रहे गा या ये भी हो सकता है अगेन आप long travel कर रहे हैं और आपको लग रहा है बहुत uncomfortable है आपको एक rejection मिल रही है आपको कोटे-मोटे issues face करने पड़ रहे हैं और अगेन rebirth का card ending beginning की बात करता है तो इसी से related ending beginning हो रही है यानि कि आप नहीं ही long travel करना चाहा रहे हैं इस चीज़ को आपको लग रहा है end करें और जो भी ending beginning है वो भी कहीं इतनी smooth इतनी comfortable नहीं रहती हुए दिख रही है and in the process Libras आपको ऐ इतना favor नहीं कर रहा है मैं यह नहीं कह रही हूँ कि ऐसा हो रहा है लेकिन जो हमारी life में हो रहा है जरूरी नहीं है हम वैसा ही महसूस करें कभी कभी लोगों की life में सब कुछ बहुत अच्छा होता है लेकिन वो उसको enjoy नहीं कर पाते और वो परिशान रहते हैं कुछ लग रहा है कि जितना आप effort नॉमली हर life के area में कर रहे हैं उतना आपको reward नहीं मिल रहा है उस हिसाब से एक gain नहीं हो रहा है या फिर उस हिसाब से positive results नहीं मिल रहे है और इसलिए आपको लग रहा है कि बहीं किसमत अगर साथ देती ना तो यहाँ पे जितना आपको मिल सकत उससे बहुत आप कर सकते थे, क्योंकि आपने बहुत effort किया, कुछ के लिए हो सकता है, कि आपको simply ऐसा लग रहा है, ऐसा है नहीं है, and yes, ये हो गया आपके लिए 9th house, 10th house के लिए आप लगों के लिए cards है, 10 of cups and we are the world, दोनों ही बहुत ही beautiful cards हैं Libras, तो professional front आपका काफी अच्छा रहता हुआ देख रहा है, और देखे, we are the world का card बहुत ही clearly कह रहा है, कि आप ज़्यादा socialize कर रहे हैं, या फिर आप ज़्यादा लोगों से connect कर रहे हैं, especially professional front से related, आपका social circle या फिर network मैं कहूंगी, network is the correct word, वो ज़्यादा बढ़ता हुआ दिख रहा है, और कुछ के लिए हो सकता है, आप out of the country ट्रावल कर रहे हैं, या फिर out of the country आपके connections बन रहे हैं, और देखे, आजकल foreign country में connection बनाने के लिए आपको ट्रावल करने की ज़रद नहीं है, मैं इसलिए कहा रही हूँ क्योंकि 9th house में long travel से related issues हैं, तो कुछ के लिए हो सकता है कि आप कर रहे हैं, अगेन आपका experience traveling का इतना अच्छा नहीं रह रहा है, और कुछ के लिए हो सकता है, कि you know, nutshell में आपके foreign country से related जाधा connection बन रहे हैं, जो लोग international market explore करना चाहते है अपने काम को global लेकर जाना चाहते हैं, उनके लिए 2023 की energies बहुत बहुत अच्छी रह रहे हैं, या मैं कहूंगे उनके profession के लिए 2023 की energies बहुत अच्छी रह रहे हैं, आपको बहुत opportunities मिल सकती हैं, जहां पे आप अपने काम को, अपने profession को global लेकर जाएं, and again, foreign country या फिर आप ज professional एक support, professional एक you know, cooperation आपको मिलता हुआ दिख रहा है, और इसकी वज़े से यहां फिर otherwise भी, बहुत एक happiness, बहुत एक joy, बहुत एक satisfaction, आप अपने professional front में महसूस कर रहे हैं, यहां पे दिखें, money, पैसे की तरफ से भी एक चीजें बहुत अच्छी रह रहे हैं, और एक satisfaction भी कोई काम कर रहे होते हैं, जिसमें पैसा बहुत अच्छा है, लेकिन हम उसको enjoy नहीं कर रहे होते हैं, और कभी-कभी हम अपने profession को enjoy कर रहे होते हैं, लेकिन हमें लगता है यार पैसा इतना अच्छा नहीं है, तो कहीं 2023 में दोनों ही चीजें बहुत अच्छे से रहती हुई दिख रही है यानि कि एक stability रह रही है एक security रह रही है और जो भी आप कर रहे हैं आपको ऐसे लग रहा है कि long term तक आपको ये चीज एक फाइदा देगी long term तक एक stability security आपके you know profession से related रहेगी और कहीं आप उसको बहुत enjoy करते वे दिख रहे हैं और दिखें ये card भी कहीं किसी ची चीज है incomplete थी वो कहीं complete होती भी दिख रही है आपको आपके loved ones का close ones का या फिर you know जो professional front में family है जिनके साथ हम काम करते हैं वो हमारी professional family होती है उनका बहुत एक appreciation recognition मिल रहा है या personal family की तरफ से एक appreciation recognition मिल रहा है and yes दिखें आपकी जो personal family है वो भी आपके profession में आपको बहुत support कर रही है बहुत cooperate कर रही है बहुत जादा जिसे बोल रहना आपको motivate कर रही है आपको किसी भी तरीके की help की ज़ुरत है तो वो आपकी family से आपको मिलता हुआ दिख रहा है तो देखिए professional front again अच्छा रहता हुआ दिख रहा है जो चीजें आप enjoy करते हैं जो चीजें आपको happiness satisfaction देती हैं वो आप करते हुए दिख रहे हैं और कहीं उन चीजों से एक financial stability एक financial you know security भी मिलती हुए दिख रही है तो ये आपका होगया 10th house 11th house के लिए आप लोगों के लिए cards है three of cups and nothingness और दिखें ये card कहीं friends को represent करता है social life को represent करता है और यहाँ पे three of cups के card का मतलब है कि बहुत आप socialize कर रहे हैं क्योंकि दिखें ये card है ही socialize करने का ये card है ही fun, mazah, musti करने का, friendships का और अगर 11th house में three of cups का card आता है that means कि बहुत ज़ादा you know इस area में चीजें हो रही है या again मैं कहूंगी कि आप socialize कर रहे हैं fun, mazah, musti, friends के साथ eating, drinking, merry making रह रह रही है और दिखें surface level पे एक बहुत beautiful energies रहते हुए दिख रही है आपका friend circle बढ़ता हुआ दिख रहा है आपके connections बढ़ते हुए दिख रहे हैं लेकिन deeper level के लिए आप बिल्कुल blank इन ही सब चीजों से related रहते हुए दिख रहे हैं यानि कि you know आप कोई conscious effort नहीं कर रहे हैं या फि या फिर you know एक again blank energies है आपको समझ में नहीं आ रहा कि ये कैसे हो रहा है क्यों हो रहा है और you know आगे जाके इन connections से related क्या होगा या फिर ये connections क्या form लेंगे ये भी आप नहीं समझ पा रहे हैं तो दिखेंगे deeper level के लिए blank energies है जहां पे आपकी कोई planning नहीं है अगें आप कुछ चाहा नहीं रहे हैं आपकी कोई expectations नहीं है आप consciously कुछ कर नहीं रहे हैं अपना social circle बढ़ाने के लिए या फिर friendships करने के लिए अपने connections बनाने के लिए लेकिन हो रहे हैं और दिखेंगे ये घर कहीं gain house होता है लाबस्तान इसको हम कहते हैं तो gains को भी represent करता है तो यहां पे द ज़्यादा social life के great होने की बात करते हैं connections बनने की बात करते हैं ज़्यादा again socialize करने की बात करते हैं क्योंकि ये card happiness, joy, celebration, party, get together, reunion को represent करता है तो वो सकता है कि इन ही चीजों से आपको किसी ना किसी तरीके का लाब हो रहा है किसी ना किसी तरीके का gain हो रहा है कभी-कभी देख का होता है यानि कि हमने कुछ किया return में हमें पैसे मिले तो वो एक लाब हो गया कभी-कभी जो हमें friends से एक emotional support मिलता है एक mental support मिलता है या फिर जब हम अकेले होते हैं बोर होते हैं हो रहे होते हैं और कोई friend आ जाता है तो जो एक हमें happiness मिलती है उसको अगर हम लाब या gain कहते हैं तो वो अच्छा नहीं लगता है लेकिन कहीं देखिए वो भी एक gain है वो भी एक चीज है जिसको आप measure नहीं कर सकते हैं जिसकी शायद कोई value नहीं है लेकिन फिर से मैं कहूंगी एक gain तो friends से social circle से आपको gain या फिर लाब किसी भी तरीके का होता हुआ देख रहा है कभी- सिर्फ सिर्फ आपको example दे रही हूँ जरूरी नहीं है ऐसा आपके साथ होगा या फिर ऐसा सब के साथ होगा कुछ के साथ ये हो सकता है क्योंकि लाबस्तान के घर में यहाँ पे friends हैं तो ये एक possibility रहते हुए दिख रही है और आप जादा party करते हुए दिख रहे हैं जादा celebrate अपने friends के साथ करते हुए दिख रहे हैं या फिर आपके किसी खास friend की life में कोई celebration है आप उसमें involved हो रहे हैं कोई party है या again मैं कहूंगी आप जादा you know get togethers plan कर रहे हैं या फिर party कर रहे हैं celebrate कर रहे हैं तो इस तरीके की energies आपके लिए लिबराज रहती भी दिख रही है 11th house related and deeper level के लिए again मैं कहूंगी कोई agenda नहीं है कोई planning नहीं है बस हो रही है और आप उनको enjoy कर रहे हैं 11th house के लिए आप लुकों के लिए cards है mind and king of cups तो दिखिए mix cards हैं एक card बहुत एक happiness की बात करता है joy की बात करता है दूसरा card कहीं mentally बहुत जादा सोचने की या फिर पर परिश चराता है तो जो भी आप खर्चा कर रहे हैं वो एक happiness joy आपको दे रहा है लेकिन mentally कहीं बहुत परेशान भी आप उसी चीज को लेकर हो रहे हैं या मैं कह सकती हूं कि आप relationships पे खर्चा कर रहे हैं जो चीजें आपको बहुत एक happiness देती हैं जिन चीजों को आप enjoy कर रहे हैं और कहीं again एक happiness आ भी रही है लेकिन आपको mentally कहीं परेशान भी कर रही है या फिर आप बहुत जादा सोच रहे हैं और ये काट कहीं foreign country से related चीजों की बात करता है तो यहीं इसके लिए पर apply होगा कि कोई चीज foreign country से related हो रही है जो एक happiness joy दे रही है और यहाँ पर हमने देखा कि देखे 10th house में आप कहीं अपने profession को global लेकर जाना चाहा रहे हैं और फिर आपके professional front में कहीं foreign connections बन रहे हैं या उससे related you know कोई इस तरीके की चीजे रह रही है जो कि यहाँ पर 12th house का काट कहता है कि एक happiness दे रही है लेकिन उनके लिए या तो आप बहुत planning कर रहे हैं और वो planning कहीं mentally आपको exhaust कर रही है या फिर आप बहुत सोच रहे हैं या फिर इन ही चीजों की वज़े से एक stress हो रहा है जहां एक तरफ खुशी आ रही है कुछ के लिए हो सकता है कि आप बहुत बहुत logically चीजों को deeper level पे analyze कर रहे हैं जिसकी वज़े से भी देखे हम परेशान होते ह मैं आपकी बात नहीं कर रहे हूं लिबराज हमेशा heart और mind का balance होना चाहिए है जब भी भी हम जरुरत से ज़ादा दिल से काम लेते हैं या जरुरत से ज़ादा दिमाग से काम लेते हैं तब ही हम परेशान होते हैं जब हम इन दोनों का balance रखते हैं तब हम परेशान नहीं हो कि mainly subconscious level पे कुछ fears हैं subconscious level पे कुछ insecurities हैं जिनको आप शायद you know accept नहीं कर रहे हैं या फिर acknowledge नहीं कर रहे हैं जो कहीं आपको deeper level पे परिशान कर रहे हैं और दीखे 6th house में projections के card में मैंने आपको कहा था कि कुछ चीजों को आप avoid कर रहे हैं या फिर कुछ सच को आप नहीं देख आ रहे हैं कुछ facts को आप नहीं जानते हैं और यहां पर देखिए हो सकता है deep rooted जो आपके fears हैं insecurities हैं या फिर जो desires wishes हैं उनको यहां तो आप acknowledge नहीं कर रहे हैं या फिर deal नहीं कर रहे हैं और surface level के लिए एक happiness एक joy रह रही है और अगर ऐसा आप भी पाएं Libras तो बहुत बहु होके deal करें देखिए आपकी cupboard में अगर कोई you know tomato का example मैं को tomato इस टाइम याद आ रहा है रखा हुआ है जो कि सड़ रहा है अब आप उपर से जितना भी स्प्रे कर देंगे ना उस सड़े होई tomato की smell नहीं जाएगी जब तक कि आप tomato को निकाल के बाहर नहीं फेकेंगे उस जग इस लेवल पर हम जो भी कर लें उनको जितना भी cover up कर लें लेकिन जब हम उनको सामने से नहीं deal करते है ना वो हमें एक complete happiness नहीं देती है या फिर back of the mind में हमें परेशान करती रहती है तो जो भी fear हो जो भी insecurity हो उसको आपने upfront होके deal करना है और दिखें सबसे अच्छा तरीका होता ही यह है अपने साथ बैठें अपनी fears की reality को जाने और जिस चीछ से fear है ना वो ही कर लें for example अगर आपको swimming का fear है गाड़ी drive करने का fear है जब तक आप पानी में जाके swimming नहीं करेंगे जब तक आप सड़क पे गाड़ी नहीं drive करेंगे यकीन मानिए आपका fear नहीं जाएग और अगर आप उस चीज को avoid कर रहे हैं यहापे दिखिए यह दो मेने examples यह में यह नहीं कह रही कि आपको गाड़ी driving का fear है या पानी का fear है please I am not saying this I am just just giving you an example कि किसी को भी इस तरीके से जिस भी चीज का fear है उसको avoid करने से कुछ हासल नहीं होगा वो fear और बढ़ता जाएगा लेकिन जब हम उस चीज को कर लेते हैं तो उस fear को हम overcome करते हैं बहुत जबरदस एक confidence आता है हम बहुत better feel करते हैं and देखे this could be one of the reasons जो fourth house जो कि सुख स्थान है उसमें आप एक complete happiness, joy नहीं महसूस कर पा रहे हैं इसके बावजूत कि देखे बाकी के areas में सब कुछ ठीक ठीक ठ फ्रंट में सब चीजें बहुत अच्छी हैं इसका मतलब यह है कि हम positivity के साथ चीजों को deal कर रहे हैं और अगर हम परेशान हैं इसका मतलब यह नहीं है कि externally चीजें खराब हैं इसका मतलब यह है कि हम जो भी चीजे externally हो रही हैं उनको अपने mind में बहुत बड़ा बना रहे है और जो चीजें ठीक नहीं है उन पर focus कर रहे हैं क्योंकि यकीन मानिये इस पूरी ही दुनिया में एक भी इंसान ऐसा नहीं है जिसकी life में कोई issue ना हो कोई problem ना हो चाहें वो बड़े से बड़ा celebrity हो चाहें वो enlightened इंसान हो दुनिया का सबसे बड़ा या फिर famous सबसे powerful इंसान सबकी life में issues होते हैं तो they are a part of our life हम कैसे उनको deal करते हैं वो बहुत matter करता है और यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि आप जो भी deeper level के fears हैं insecurities हैं उनको कहीं अंदर ही रख रहे हैं और अच्छी चीजों से cover up कर रहे हैं example की तौर बे मैं कहूंगी जैसे कि आप जादा socialize कर रह हैं could be कि आप इस चीज को cover करना चाहा रहे हैं और देखिए कुछ के लिए हो सकता है कि professional front पे आप जादा focus कर रहे हैं तो इस तरीके से कोई भी चीज हो सकती है जिससे आप cover up कर रहे हैं और यहाँ पे cards कह रहे हैं कि आपने cover up नहीं करना अगर आप चाहते हैं कि complete peace complete peace तो ख happiness महसूस करें और यहाँ पे दिखिए 7th house के लिए sun का card है तो आपके partner काफी एक positive frame of mind में रहते हुए दिख रहे हैं आप उनसे भी बात कर सकते हैं वो आपको help कर सकते हैं in you know fear से overcome करने में और जो लोग married नहीं है आप जिनकी life में कोई इंसान नहीं है single है और अब आप बच् आपके life में loved one है जो आपको लगता है बहुत experiential है बहुत समझदार है आप उनके उपर trust भी करते हैं आप उनसे बात करें और बात करके discuss करके deeper level के fears को आप सरूर overcome करें otherwise broader level के लिए अगर हम देखें फिर से एक recap 2023 का आपकी married life आपके relationships आपके partnerships सबसे अच्छे 2023 में रहते आप कितना उनको enjoy करते हैं वो एक अलग बात है यहाँ पर दिखें जब मैं कहती हूँ तो relationships supportive हो रहे हैं वो कहीं आपके साथ बहुत अच्छे से रह रहे हैं उनका एक nature behavior आपके साथ बहुत अच्छा रह रहा है अगर आप इस चीज़ को नहीं accept करेंगे नहीं देख पाएं किसे आप से behave कर रहे हैं तो सबसे best आपका married life relationship के लिए यहाँ पर cards है again बहुत कुछ आपके उपर depend करेगा कि आप चीज़ों को कैसे deal करते हैं और देखें money पैसा भी ठीक ठाक अच्छा रहता हुआ दिख रहा है कुछ changes आ रहे हैं और yes देखें changes कहां आ रहे हैं एक तो 9th house long travel से related changes आ रहे हैं और एक money से related changes आ रहे हैं दो चीजों में changes आते वे दिख रहे हैं yes आपकी job से related भी changes आते वे दिख रहे हैं job में जैसे कि मैंने आपको बिताया जादा change of location change of job change of office रहता हुआ दिख रहा है मतलब अकेले रहने का मतलब यह नहीं है फिर से की आप अकेले हैं मतलब आप किसी के ऊपर अपनी feelings emotions के लिए नहीं depend करना चाहा रहे हैं और जो single हैं वो भी मुझे नहीं लग रहा कि बहुत effort कर रहे हैं relationship में जाने के लिए अकेले रहना चाहा रहे हैं playfulness का card भहुत ही clearly कह रहा है इनी चीज़ों को आप enjoy कर रहे हैं तो देखे एक जो area ठीक नहीं रह रहा है या in fact मैं कहूंगी दो areas हैं एक तो fourth house हो गया उस पर थोड़ा सा attention दें यानि कि मदर के साथ relationship को better करें गाड़ी वहेकिल ले पा रहे हैं बहुत अच्छी बात नहीं ले पा रहे हैं जादा ना सोचें और एक positive frame of mind खुद के लिए लेकर आएं और long travels related और fears and security बस ये चीज़ें हैं जिन पर काम करने की तो दिखिए guidance के लिए यहाँ पर सबसे पहला card है obstacles तो दिखिए जैसे कि अभी हमने fourth house में भी देखा कि आप जरुरत से जादा चीज़ों को सोच रहे हैं और यहाँ पर 12th house में भी हमने देखा कि कहीं you know insecurities हैं fears हैं जिनको आप नहीं deal कर रहे हैं और यहाँ पर obstacle का card भी कही वही message दे रहा है कि शायद हो सकता है कि आप negative चीज़ों पर जादा focus कर रहे हैं तो liberal obstacles पर आप focus ना करें उनकी solution पर focus करें और थोड़ा सा थोड़ा सा नहीं आप अपने आपको बहुत strong बनाएं क्योंकि मेरा ये मानना है again सबकी life में issues मसले रहते हैं जब हम बहुत strong हो जाते हैं ये issues मसले बहुत चोटे हो जाते हैं जब हम weak हो जाते हैं ये issues और मसले बहुत बढ़े हो जाते हैं तो इस चीज़ का खयाल रखें अपनी spiritual mental strength बढ़ाएं क्योंकि देखें यहाँ पर 9th house spirituality को represent करता है और कहीं आप इतना religious spiritual activities में involved होते हुए participate होते हुए भी नहीं दिख हैं तो इस चीज़ का भी लिबराज बहुत खयाल रखने की ज़रत है थोड़ा सा एक conscious awareness के साथ आप spiritual religious activities में अपने आपको involve करें और दूसरा कार्ड है gentle और ये कार्ड कहता है soft approach, faith, moderation, understanding तो दिखिए बहुत clear message है कि थोड़ा सा जो भी आप चीज़ों को कर रहे हैं आप softly करे यहां पे देखिए आप खुद के लिए बहुत hard ना हों, खुद के लिए आप बहुत ज़ादा एक you know soft approach रखें, कभी कभी क्या होता है हम लोगों के लिए बहुत करते हैं लेकिन in the process खुद को भूल जाते हैं और खुद पे attention नहीं देते हैं, खुद के लिए बहुत hard होते ह आप लोगों के साथ तो बहुत ज़ादा होता है क्योंकि आप relationships पे बहुत ज़ादा focus करते हैं आपके लिए relationships priority रहते हैं तो देखिए be soft towards your own self और जो भी करना चाहा रहे हैं कभी कभी बहुत एक actively aggressively action लेके उस चीज को achieve करना एक solution होता है लेकिन आपके लिए cards कह रहे हैं आप softly अराम से patience रखते हुए धीरे धीरे चीजों को या जो भी आपका goal है जो भी आपका मकसद है जो आप 2023 में पाना चाहते हैं उसके लिए आप करें यानि कि again एक soft approach रखें अपने goals अपने you know मकसद को achieve करने के लिए बहुत ज़ादा effort ना करें बहुत you know extraordinary महनत ना करें and again मैं कह होंगी खुद के साथ भी एक soft approach रखें retreat का card कहता है a timely departure, letting go, withdrawal, re-evaluation, retirement, don't hesitate to walk away तो Libras ये आप ही जानेंगे कि कौन सा life का area है जिसमें से आपको withdraw करने की ज़रत है जिसमें से आपको थोड़ा सा you know back off करने की ज़रत है ये कुछ के लिए कोई किसी के साथ relationship हो सकता है कुछ के लिए professional front में किसी के साथ अगर आप deal कर रहे थे, कोई dealing चल रहे थे, अगर आपको लग रहा है कि भी इस dealing की वज़े से future में बड़ी problem हो सकती है, future में आपको monetary gain तो हो जाएगा लेकिन mentally आप बहुत परेशान हो सकते हैं, ये again मैं आपको example दे रही हूँ, तो आप timely जब चीजों से withdraw करते हैं, तो आप बहुत सारी problems, बहुत सारे issues को अपनी life में यकीन मानिये solve करते हैं, तो Libra's ये general rating है, बहुत सारे लोग देख रहे हैं, मेरे लिए possible नहीं है कि मैं specifically आपको बताऊं कि आप इस चीज से withdraw कर लें, backseat ले लें, आपकी life में जो भी चीज ठीक नहीं चल रही है, आप फिर जिस भी चीज पर आपको लग रहा है कि और invest करके, invest यहां पर सिर्फ money ही नहीं है, energy, emotions, feelings को invest करके, आपको कुछ हासल नहीं होना, आपने सिर्फ परिशान होना है, और time से जब आप उस चीज से थोड़ा सा पीछे हट जाते हैं, उस चीज को let go क कर देते हैं, again मैं कहूंगी आप बहुत सारी अपनी जिंदगी की problems को solve करते हैं, इस चीज का खयाल आपने 2030 में रखना है, again a timely departure, letting go, withdrawal, re-evaluation, खुद के साथ बाट के यह नो एक self-talk करें और देखें क्या आपने पीछे किया, किस से आपको result मिला, क्या किया, जिससे परिशान हुई और जिन चीजों ने तकलीव दी, उनको आप avoid करें, जिन चीजों से आपको gain हुआ, उनको आप pursue करें, retirement, retirement देखें, यहां पे job और professional fund तो होता ही है, लेकिन, you know, at times, relationship से या जिस भी चीज से, नचल में ये काट कहता है, आपको लग रहा है, कि आगे जाके कोई नहीं है, तो time से पीछे हट जाएंगे, तो अपनी जिन्दगी को असान कर लेंगे, ये आप लोगों के लिए 2023 की guidance है, और अब astrology के cards को देख लेते हैं, ये cards जैसे मैंने निकाले तो इसलिए था कि क्या focus area आप लोगों का 2023 में रहेगा, लेकिन ये cards जाता guidance दे रहे हैं, तो आपको जो ठीक लगे, आप उस intention से इनको देख सकते हैं, तो सबसे पहले यहाँ पर element fire का card है, और ये card कहता है, masculine और yang intuition, यहाँ पर लिखा हुए fire is a symbol of creation, energy and vitality, fire is considered to be the first element to be created on earth, it is a radiant form of energy that brings light to the world and around it, तो देखिए overall इस card का message आपके लिए है, कि एक enthusiasm, excitement, में हर चीज के लिए अबर करा रखें, क्योंकि देखिए आपके self के लिए यहाँ पर हमने wheel of fortune के card में देखा, कि up and down energies रह रही हैं, कहीं एक खुद से related, consistent चीज़े नहीं रह रही हैं, कभी आप over action ले रहे हैं, कभी आप एकदम से बाट रहे हैं, कभी बहुत excited रह रहे हैं, कभी excitement, enthusiasm लो रह रहा है, तो कैसे इसी चीज से related एक consistency आप maintain करें, कैसे एक आपके energy levels balanced रहे हैं, जब मैं कहती हूँ energy levels मतलब enthusiasm, excitement, motivation, जो भी आप करना चाह रहे हैं, उसके लिए आप कैसे balance तरीके से करें, कैसे इनी चीज़ों को बरकरार रखें, इस पे आप focus करें और कुछ क लिए हो सकता है कि इस पे आप focus कर रहे हैं, 6th house health का होता है, और यहाँ पे लिखा हुआ है house of health and wellness, the 6th house represents issues of sickness and health and service to others including conditions of daily life or work, तो इन चीज़ों पे ज़्यादा focus करने की ज़रा था है, यानि कि आप अपनी health का बहुत खयाल रखें, और देखिए health के लिए हमने आपे projections में द से related एक reality आपको नहीं पता है, कुछ facts आपको नहीं पता है, कुछ सच आपको नहीं पता है, या फिर आप नहीं देख पा रहे हैं, या नहीं देखना चाहा रहे हैं, तो जो भी हो कहीं या तो बहुत सारे Libras का 6th house एक focus area रह सकता है, लेकिन हो सकता है आप over ही इस चीज़ को अगर कर रहे हैं या फिर आप आएं तो उसमें भी जरूर आप balance रखें, जो Libras अपने health का खयाल नहीं रख रहे हैं, उनके लिए हाँ पे बहुत ही clear message है कि अपने work, daily routine और जो भी लोगों को हम service करते हैं, जो भी लोगों को हम support करते हैं, उस पे focus करें, अपने job पे focus करें औ बहुत खयाल आप रखें, and 12th house spices, rehabilitation का है, house of sacrifice and inner life, the 12th house refers to the unconscious and to things beyond the physical plane, it has been called the house of karma, और यहां पे दिखिए 12th house के लिए दोनों ही mixed cards थे, तो कहीं यहां पे यहां पे ये card आपको यहीं कह रहा है कि again जो भी unconscious level पे fears हैं, insecurities हैं, जिनको आप कहीं cover up कर रहे हैं, उनको आप upfront होके deal करें, उनको आप cover up ना करें, उनको आप जड़ से हटाने की अपनी life से कोशिश करें, अब लिबराज आप लोगों के लिए blessings देख लेते हैं, तो देखिए blessings के लिए आप लोगों के लिए सबसे पहला card है grapes, और grapes का card abundance की बात करता है, bearing fruit की बात करता है, fertility क की बात करता है, prosperity की बात करता है, surplus की बात करता है, tempting, plentiful wealth, enjoy the fruits of your labors की बात करता है, overall 2023 में बहुत एक abundant energies रहती हुई दिख रहे हैं, और कहीं दिखें, wealth, money, पैसे से related अच्छा रहता हुआ दिख रहा है, जिस भी चीज़ पे आप effort कर रहे हैं, उससे related भी एक positive results आपको मिलते वे दिख रहे हैं, और दिखें, ये जादा मुझे आपके professional front, आपके business से related रहता हुआ दिख रहा है, and second card है emerald, emerald कई ही healing की बात करता है, ये भी fertility की बात करता है, तो दिखें, एक fertile environment रहेगा, जो भी आपका goal है, जो भी आपका मकसद है, जिसको आप आना चाहते हैं, लेकि तो उस fertile environment या एक conducive environment का कोई फाइदा नहीं है, मेरे घर के सामने बहुत एक उपजाओ भूमी है, और मैं बहुत फल या फिर सबजियां उगाना चाहती हूँ, और organic खाना खाना चाहती हूँ, लेकिन मैं उसमें बीज नहीं बोती हूँ, तो क्या मुझे फल या फिर पौध मिलेंगे, नहीं ना, तो देखिए, fertile ground का मतलब ये नहीं है, कि जो मैंने चाहा वो हो गया, fertile ground का मतलब सिरफ यह है, कि मैंने effort किया, मुझे result मिलेगा, तो यहाँ पर दोनों ही card fertility की बात करते हैं, तो जो भी आप चाहते हैं, उससे related, एक conducive environment, conducive चीज़े रहेंगी, आप effort क करेंगे, तो result नहीं मिलेगा, और देखिए, emerald का card ये भी कहता है, कि हो सकता है, आप कोई expensive jewelry, या पर कोई jewelry भी अपने लिए, या फिर अपने किसी loved one के लिए खरीद रहे हैं, यहाँ पर ये card strong relationship की बात करता है, और हमने 7th house में देखा ही, कि आपके relationships बहुत अच्छे रहते हुए दिख रहे है, mature love की बात करता है, heart chakra की बात करता है, तो ये एक blessings 2023 में आपके लिए रहती हुए दिख रहे हैं, telephone का card connection की बात करता है, communication, conversations की बात करता है, reaching out की बात करता है, throat chakra की बात करता है, तो दिखिए, अपना communication आप बहतर करना चाहा रहे हैं, या फिर आपका communication लो 11th house में हमने देखा आप ज़्यादा socialize कर रहे हैं आपके काफी connections बन रहे हैं आपका network बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है तो ये एक blessings 2023 आपके लिए लाता हुआ दिख रहा है क्योंकि ये का telephone का है तो जो भी लोग नया phone खरीदना चाहा रहे हैं वो 2023 में नया phone खरीद पा रहे ह हैं और emerald भी है तो देखे ज्वेलरी अगर आप खरीदना चाहा रहे हैं या प्लान कर रहे हैं तो यहाँ पे cards आपको कह रहे हैं ये भी एक blessing 2030 लेकर आ रहा है और grapes कहीं fruits की बात करता है तो हो सकता है कि आप ज़्यादा fruits अपनी diet में include कर रहे हैं और अब देख लेते हैं Libras की कौनसे months 2023 में आपके लिए significant रहेंगे तो दिखे September, October and November ये months आप लोगों के लिए 2023 में significant रहेंगे तो ये थाले ब्राज आप लोगों के लिए 2023 की reading और अगर ये reading आपके साथ resonate करी है आप connect कर पाए हैं तो इस चानल को ज़रूर like, share और subscribe करें